नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और इस सत्र में हम मौजूद हैं। आपको सत्र से जुड़ी पल पल की खबरें, हर वो बिल के बारे में बताने की कोशिश कर रहे हैं जो सरकार द्वारा पेश किया जा रहा है। आज शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन सरकार ने एक बेहद ही महत्वपूर्ण बिल पेश किया सदन में, जिसके तहत बेतिया राज के 15000 एकड़ ज़मीन सरकार अपने कब्जे में लेगी। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि विपक्ष के विरोध के बावजूद ये बिल पास हो गया सदन से। और कहा जा रहा है कि बिल पास तो हो गया, लेकिन क्या बेतिया राज की 15000 एकड़ ज़मीन को अपने कब्जे में लेकर सरकार करेगी तो क्या करेगी, क्योंकि पहले ही बेतिया राज के बहुत सारे ज़मीन पर लगभग 50 से 1 लाख परिवारों का कब्जा है। उन परिवारों का क्या होगा? सरकार ज़मीन को कब्जे में लेकर उसे बेचेगी या फिर कुछ और करेगी? हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट अरुण पांडे जी हैं, आइए इनसे बात करते हैं। सर, जिस तरह से बेतिया राज की ज़मीन को अपने कब्जे में लेने का बिल आज पेश किया गया है, मुझे लगता है कि देश की आज़ादी के बाद इस तरह के पहला बिल कोई आया होगा जिसमें किसी राजा महाराजा के ज़मीन को इस तरह से एक मुश्त सरकार जो है अपने कब्जे में लेने के लिए बिल लाई हो।
देखिए, एक सचमुच में आज बिहार विधानमंडल के इस शरतकालीन सत्र का आज दूसरा दिन था और पहले से तय था कि राजकीय विधेयक होंगे, उसमें आज एक विधेयक था जिसकी चर्चा आपने की है। ये विधेयक वही है जो आप देख सकते हैं। ये अपने दर्शकों को ये इसको भी देखना चाहिए कि इसमें लिखा है कौन सा बिल है। ये बिल है बेतिया राज की संपत्तियों को निहित करने वाला विधेयक 2024। अभी जो बेतिया राज की ज़मीन का आपने ठीक ही अपना में चर्चा में की, अब बेतिया राज का मसला क्या है लोग जानना चाहेंगे।
जी जी।
आपने ठीक ही कहा कि अंग्रेज का ज़माना था, उसमें अंग्रेज तो सब ब्रिटेन से राज करता था, लेकिन उसके बदले यहाँ भारत के विभिन्न भूभाग में, ये कहिए पूरे प्रदेश और देश में राजा महाराजा का राज चलता था, उसी के माध्यम से शासन करते थे।
हम्म। वो लोग शासन कर रहे थे।
तो बिहार में भी कई राज परिवार हुए। दरभंगा राज परिवार तो तो बड़ा दानी परिवार के रूप में उन, उनका नाम शुमार है। न सिर्फ बिहार, बिहार के बाहर भी दिल्ली, यूपी, कई राज्यों में दरभंगा महाराज की ज़मीन है और वो दानवीर राजा के रूप में उनकी पहचान बनी।
जी जी।
आज पटना में आप बात करें, चाहे वो पीएमसीएच हो, पटना यूनिवर्सिटी हो, ये सब कुछ दरभंगा महाराज की ज़मीन है।
हम्म हम्म।
बेतिया राज की भी ज़मीन थी और वो बेतिया राज की ज़मीन कितनी थी? पंद्रह हज़ार दो सौ पंद्रह एकड़ ज़मीन थी।
हम्म
बेतिया राज के ज़मीन के वो जो राजा थे ना तत्कालीन, वो बात मैं कर रहा हूँ किसकी, बेतिया राज के महाराज हरेंद्र किशोर सिंह की। वो नावल थे, उनका कोई संतान नहीं था। जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनकी पत्नी बची श्रीमती जानकी कुंवर। तो अंग्रेज़ों ने कहा कि भाई ये तो अक्षम घोषित कर दिया उनको कि इतना बड़ा साम्राज्य संपत्ति ये कैसे संभाल सकती हैं।
हम्म हम्म। कैसे सर? हम्म हम्म।
तो उस समय अंग्रेजी हुकूमत ने एक अप्रैल अठारह सौ संतानवे को, एक अप्रैल अठारह सौ संतानवे से उस समय का कानून था कि बेतिया राज को प्रतिपाल्य अधिकरण अधिनियम, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कोर्ट ऑफ वार्ड्स एक्ट 1879 के अधीन बेतिया राज की ज़मीन को अंग्रेजी हुकूमत ने अपनी कर लिया।
हम्म हम्म। सरकार ने अपने कब्जे में ले हम्म
और उसके बाद फिर उसको आज़ादी मिली। इसके बाद बेतिया राज की ज़मीन का संबंध था कि अब कोई न खाता है न खेसरा है। खाता खेसरा क्या कहलाता है? वही कहलाता है कि भाई जैसा जमाबंदी हो रही है, या आज बिहार में सर्वे हो रहा है तो खतियान ही होता है।
हम्म हम्म हम्म।
खतियान का मतलब खेत का मालिक कौन, उसकी चौहद्दी क्या है।
जी जी।
तो बेतिया राज का कोई कागज़ पत्र ही नहीं मिला। तो ये सारी ज़मीन जो उस समय के बाद से आबादी बढ़ती गई, सरकारें भी बदली, उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली, तो अभी कोई कानून इस हिसाब से नहीं बना। बिहार में काश्तकारी अधिनियम बने, कई तरह के लैंड लॉ बने, लेकिन बेतिया राज की ज़मीन के संबंध में कोई कागज़ पत्र तैयार नहीं हुआ।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी।
जब आज़ादी मिली इसके बाद फिर बिहार में काश्तकारी अधिनियम था और फिर उसमें बिहार बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यहाँ एक बनी हुई है, बना इंस्टीट्यूशन है सरकार के अधीन, चीफ सेक्रेटरी के समकक्ष अधिकारी ही वो होते हैं मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू।
हम्म जी जी।
तो अब उसके अधीन था, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से रिसीवर बहाल होते थे, जिसको कोर्ट्स ऑफ वार्ड्स कहते हैं। और बेतिया राज की ज़मीन का संचालन देखना प्रबंधन था, एक तरह से कहिए वो सब लंगू पंगू हो गया, वो अधिशांक ज़मीन सब कब्जे में चली गई, अतिक्रमण हो गया।
हम्म हम्म। हम्म
आज इस बिल के पास होने के बाद हमने भूमि सुधार राजस्व मंत्री दिलीप जायसवाल से मैंने बात की, जो प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष भी हैं, और उन्होंने कहा कि सरकार ने सारी वस्तुस्थिति को देख करके इस ज़मीन को अपने अधीन निहित करने का फैसला लिया है कि जैसे और सरकारी ज़मीन सरकार की होती है और उसमें कोई सरकार की ज़मीन को कब्जा नहीं कर सकता है, कब्जा कर लेगा तो इतने सारे कानून बने हुए उसको हटा दिया जाएगा, ये सब कुछ है।
फैसले हम्म हम्म।
तो ये सरकारी ज़मीन जो है उसमें हम कब्जा करेंगे और उसी के लिए बेतिया राज की ज़मीन में ज़मीन खाली भी है, मठ है, सब कुछ है।
बिल्कुल। सर, एक बड़ी बात यह है कि जब बेतिया राज के पंद्रह हज़ार पंद्रह सौ दो सौ एकड़ ज़मीन जो आपने बताया, इतना लंबा चौड़ा ज़मीन और इसका कोई दस्तावेज नहीं है, तो फिर सरकार किस आधार पे कौन सा ज़मीन कब्जा करेगी?
नहीं, ज़मीन तो सब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के यहाँ तो कौन सा ज़मीन किसका ही है अभिलेख है ना। बेतिया राज की ज़मीन का कोई वैसा उल्लेख नहीं है, लोग मालिक बने हुए हैं और कहिए कि जवानी जमा खर्च या कुछ इस तरह से अवैध, जब ज़मीन का मालिक कोई अवैध तरीके से मालिक बन गया है तो खरीद बिक्री भी पर उसका वैधता का सवाल ना उठेगा, इसीलिए वो उस तरह से स्थिति जो आज हाउस में जानकारी मिली, तो अब देखिए, पहले मैं आपको बताऊं कि ज़मीन बेतिया राज की ज़मीन है कहाँ कहाँ, आगे मैं बताऊंगा जो आप सवाल कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म, हम्म।
बेतिया राज की अधिकांश संपत्ति बिहार के दो जिले में है।
जी जी।
पहले तो चंपारण एक ही जिला था जहां गांधी जी ने पदयात्रा शुरू की थी, सत्याग्रह शुरू किया था।
हम्म, हम्म।
और बिहार से ही मोहन चंद करमचंद गांधी, हाँ, गांधी बने थे, तो वो यहाँ से शुरू की थी।
नील की खेती जहाँ होती थी। जी।
उसी चंपारण जिले में ये बेतिया राज कहलाता है। और बेतिया राज जो है उसकी ज़मीन, ये दो जो पूर्वी चंपारण पश्चिम चंपारण आज अलग अलग ज़िले हो गए हैं, उसके अलावा उसकी ज़मीन सारण में है, सीवान में है, गोपालगंज में है और पटना में भी कुछ ज़मीन है।
अच्छा।
और इतना ही नहीं, यूपी में भी, यूपी में भी प्रयागराज में, जिसको आज इलाहाबाद पहले कहते थे आप, वहाँ है, बस्ती में है, फैजाबाद में है, गोरखपुर में है, महाराजगंज में है, कुशीनगर में है, मिर्ज़ापुर में है और वाराणसी में बेतिया राज की ज़मीन है।
जी जी।
वहाँ यूपी में कोई 143 एकड़ ज़मीन है।
जी जी।
और इसी तरह से बिहार के पटना ज़िले में भी, यहाँ सिर्फ जो मैं आपको बताया कि सभी ज़िलों में ज़मीन है। अब ये ज़मीन को सरकार अपने अधीन कर ले, इसके लेकर बहुत दिन से विचार हो रहा था।
हम्म, हम्म,
अब उसके उचित प्रबंधन और देख रेख के लिए एक तो है कि member of board of revenue की अध्यक्षता में पांच अफसरों की कमेटी बनेगी और उसको देखेगी उस ज़मीन का जो लोगों ने प्रति ले लिया है अतिक्रमण, उसको हटाया जाएगा, प्रतिबंधित किया जाएगा, ज़मीन बेचा जाएगा, ये सब अधिकार ले लिया गया है।
हम्म, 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 जी जी।
और अब इस बिल को लेकर आज पास हो गया बिना किसी संशोधन के। सीपीआई के एक विधायक ने इसका विरोध किया और कहा कि देखिए ये काला कानून है, जो बरसों से ज़मीन 200 साल से अधिक, सवा दो सौ साल के बाद आप इसको आज मालिक बनने जा रहे हैं, तो जो लोग अब वो ज़मीन पर बस गए हैं, खेती कर रहे हैं, क्या उनको आप सबको डिसलॉज करेंगे, विस्थापित करेंगे?
हम्म, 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 हम्म।
क्या आप करने जा रहे हैं? ये काला कानून है वैसे के लिए आप उन लोगों के नाम सेटल करना चाहिए था। कानून तो ऐसा बना हुआ है।
महोदय, अठारह के बंगाल बिहार काश्तकारी अधिनियम के पहले जमीन संबंधी कोई खाता खतियान का कोई लिखित दस्तावेज उस रूप में मौजूद नहीं था और अठारह अप्रैल अठारह से बेतिया राज के क्षेत्र में जो लोग भी बसते थे उनको जो है कोर्ट ऑफ वार्ड्स एक्ट के अधीन ला दिया गया। और उसी समय अठारह के काश्तकारी अधिनियम के बाद पूरे बिहार में सर्वे का काम चला कि कौन किस जमीन पर बसा हुआ है, कौन किस जमीन पर खेती करता है। तो बाकी जगहों पर तो बिहार में ये हुआ, उसके आधार पर जो जहां बसे हुए थे उनके जमीन के कागजात बने, उनके खतियान बने, उनके नक्शे बने, लेकिन बेतिया राज की जमीन में जो लोग बसे हुए थे उनके नाम पर कोई जमीन दर्ज नहीं हो सकी कानूनी तौर पे। और आपके खंड चार में जो बात कही गई है कि तमाम तरह के पट्टे जो हैं, जो दिए भी गए थे, वो रद्द कर दिए गए हैं। तो ऐसी स्थिति में जो एक स्वाभाविक बसावट होती है, जो अठारह के पहले थी कि जो लोग जहाँ थे, बसे हुए थे, उस आधार पर लोगों को बिहार काश्तकारी अधिनियम के बाद उनको जमीन का कागज मिला, उनको कानूनी रूप से वैध माना गया, लेकिन बेतिया राज के लोगों को नहीं माना गया। और इस प्रक्रिया में स्वाभाविक रूप से लोग वहाँ पचासों हजार की जो आबादी है, आबादी नहीं कहा जाए परिवार जो बसे हुए हैं बेतिया राज की जमीन में या कहीं खेती करते हैं, उनके पास कोई कागज का प्रबंध नहीं हो सका, चूंकि वो कोर्ट ऑफ वार्ड्स के अधीन चला गया। तो हम ये कहना चाहेंगे साफ साफ कि ये एक काला कानून होगा।
बिल्कुल।
तो सरकार ने कहा कि नहीं, ये सब हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो मालिक होंगे, अभी उस सब पर फिर आगे जो बात आप कर रहे हैं एक विहित प्रक्रिया के तहत हम लोग सरकार विचार करेंगे कि कहाँ क्या कुछ करना है। लेकिन जो अधिकार लिया है इसने, बेतिया राज की ज़मीन का मालिक सरकार सीधे हो गई और ये आज बिल पास हो गया है। ये बिल फिर काउंसिल से पास होगा और मुझे लगता है कि अगले सप्ताह, इस सत्र शुक्रवार तक है और अगले सप्ताह राज्यपाल की इसकी सहमति मिलेगी। एक बात और कहा है भूमि सुधार राजस्व मंत्री ने, कानून में भी उसका उल्लेख है कि जो यूपी में ज़मीन है हम लोग वहाँ की बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से, उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट से बात करेंगे और जो एक सौ तैंतालीस एकड़ ज़मीन यूपी में है उसको भी हम लोग अपना स्वामित्व लेंगे और वहाँ भी कैसे क्या संचालन करेंगे, प्रबंधन करेंगे, उसका काम करेंगे। मतलब अभी पूरा ये सारी ज़मीन नौकरशाही की देख रेख में होगा, राज्य सरकार के अधीन हो जाने का, राज्य सरकार तो समकम अधिकारियों के भरोसे उसी के बूते करती है।
बिल्कुल।
तो आज यही तस्वीर बनी है एक आज़ादी के बाद। मुझे आपने ठीक ही कहा, एक बड़ा महत्वपूर्ण कानून है। जिस तरह से ज़मींदारी उन्मूलन हुआ था तो बेतिया राज का कोई मालिक नहीं था, कोई परिवार वंशज नहीं था, तो अब ज़मीन का मालिक खुद अब सरकार हो गई।
हम्म, हम्म। सरकार सर बिल बना देना, बिल को विधानसभा में पेश कर देना, कानून का रूप दे देना और उसे ज़मीन पर उतारना, ये जैसे ये कहते हैं ना कि आप बर्रे के छत्ते में हाथ डालते हैं, तो ये कुछ नीतीश सरकार के लिए बर्रे के छत्ते में हाथ डालने जैसा नहीं है?
देखिए, अभी तो जब ज़मीन सर्वे शुरू हुआ तो मैंने उस समय भी राजस्व भूमि सुधार विभाग के अधिकारियों से बात होती थी तो बताते थे कि आज की तारीख में सरकारी ज़मीन कितने ज़मीन पर अतिक्रमण है अभी सरकार को मालूम नहीं है कि कितना ज़मीन अतिक्रमित है, लोगों ने अवैध कब्जा कर रखा है।
हम्म, हम्म, जी जी। हम्म,
तो इस सर्वे में सब खुलासा हो जाएगा।
हम्म,
तो ये बेतिया राज की ज़मीन है, सरकार इसका मालिक बनेगी तो और वो पचास हज़ार परिवार जो इससे विस्थापित होंगे या फिर वहाँ स्वामित्व के लिए अब दोनों लड़ाई ना होगी, जिसकी पाँच पीढ़ी मैंने दो सौ सत्ताईस साल के बाद अभी कानून जो है अब सरकार खुद सीधे स्वामित्व, अब तक तो रेवेन्यू बोर्ड ऑफ रेवेन्यू व कोर्ट ऑफ लॉ से एक रिसीवर के रूप में देखता था, तो कोई संचालन बेहतर नहीं हुआ।
हम्म, जी जी।
उस समय बहुत शिकायतें मिलती थी भ्रष्टाचार की, लेन देन की, उसको देने में।
हम्म हम्म।
अब तो सरकार जब अपने अधीन ली है तो इसका तो अब पूरी तरह से उत्तरदायी जवाबदेही सरकार की न हो जाएगी। तो जो आप बात कर रहे हैं,
आखिर सर मेरे मन में एक सवाल ये भी आ रहा है कि आखिर आज़ादी के इतने सालों के बाद या नीतीश जी के शासनकाल तकरीबन 20 साल के होने जा रहे हैं, एक साल बाद 20 साल हो जाएगा, 20 साल के बाद उन उनकी कुंडली कैसे जागृत हुई इसको लेकर के?
देखिए वो तो आज तो कहा मंत्री ने कि भाई इस संबंध में हम लोग बहुत दिन से विचार कर रहे थे। अभी संजोग ऐसा है कि चुनाव का साल है ही, अभी चुनाव के साल फिर एक अनूठा प्रयोग, अनूठा डिसीजन कि बेतिया राज की ज़मीन अब तक देखिए कोई देख तो सरकार ही रही थी, लेकिन अब कानूनन सबको वो पूरा जो बेतिया राज की संपत्ति परिसंपत्ति है वो सरकार में निहित हो जाएगी।
हम्म हम्म जी जी।
इस तरह का कानून लाना, ये बृहद कानून लाना, तो यह आप कहेंगे देर से सही अब जागृति हुई है।
जी जी जी।
अब इसका क्या फिर प्रोस एंड कॉन्स होगा, सरकार को कहाँ समर्थन कहाँ विरोध होगा, फिर ये जनविरोध का मुद्दा ना बने, ये सारी बात तो अब देखने को मिलेगा ना। जो बातें आज सामने आई है कि पचास हज़ार परिवार इससे कहीं विस्थापित होने की नौबत होगी, जो बसे हैं, जो ज़मीन पर कब्जा करके खेती कर रहे हैं, तो ये कुछ लोग तो इसकी कितनी बार खरीद बिक्री भी हो गई, कागज़ पत्तर मालिक नहीं है तब भी। आजकल तो भू माफिया कैसे सब जगह एक्टिव है, सरकारी ज़मीन का तो कागज़ बना लेता है, और यहाँ तो बेतिया राज की ज़मीन का कोई मालिक ही नहीं था।
जी जी जी।
जो महाराजा मर गए तो उनकी पत्नी को सरकार ने उस समय ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अक्षम घोषित कर दिया और उसको अपने अधीन कर लिया।
एक बात बताएं सर कि सरकार की कोई ना कोई तो मंशा रही होगी, कोई योजना रही होगी जिसके आधार पे जो यह है ये पहल की गई है।
सरकार की मंशा है, सरकार कह रही है कि ज़मीन जब हम लोग ले लेंगे तो इसको सामुदायिक परियोजना के लिए, जो कॉमन आदमी के लिए, जनता के लिए ही हम काम करेंगे, उसमें कहीं अस्पताल बनवाएंगे, मेडिकल कॉलेज खोलेंगे, यूनिवर्सिटी बनाएंगे और सरकारी संस्थान वगैरह खोलेंगे।
हम्म हम्म
और फिर जब वो ज़मीन की बिक्री भी होगी, लिखा है कानून में बना हुआ है, तो जो ज़रूरतमंद लोग होंगे उनके हाथ बेचेगी भी सरकार, ये भी तो होगा।
हम्म जी हम्म हम्म।
तो कुल मिला जुला कर आप समझिए, बातें तो कानून बनना बहुत सरल से कानून बन गया, इसको अमली जामा पहनाना सर ज़मीन पर, और तब ये दो सौ सत्ताईस साल के बाद आप कुछ ऐसा कानून लेकर आए हैं तो अब सब चीज़ के लिए तो अब सीधे, हालांकि बहुत अधिकार ले लिया है इसमें।
कोर्ट में भी चुनौती दे सकते हैं लोग, खास करके वो लोग जो बेतिया महाराज की ज़मीन पे पिछले कई पीढ़ियों से काबिज हैं।
अभी तो अभी तो देखिए जो व्यवस्था कानून में की गई <coughs> कि जिनके पास जो कोई इस तरह का ग्रीवांस होगा तो हम एक सिस्टम बनाए हैं, वहाँ लोग अपील करेंगे, वहाँ आवेदन देंगे, सरकार विचार करेगी। फिर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की अध्यक्षता में एक पाँच सदस्यीय कमेटी बनी है वो भी देखेगी। तो अब कुछ एक रहा कि जैसे अब बेतिया राज की ज़मीन को लेकर एक नया कहिए कि झमेला कहिए, चर्चा कहिए, शिकायत कहिए, भ्रष्टाचार कहिए, सब कुछ अब सामने आएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। तो सर सर ये बताएं कि सरकार को फ़िलहाल मतलब इससे आ, आ, आपसे अगर मैं पूछूं कि आपकी त्वरित प्रतिक्रिया इस पे क्या है, तो आपकी प्रतिक्रिया क्या है इस पे?
अब एक कानून बना के 15000 एकड़ ज़मीन का जो बेतिया राज की ज़मीन है उसका सरकार मालिक बन रही है, तो कानून ही स्पष्ट कर रहा है कि जो ज़मीन का अभी कोई मालिक नहीं था तभी तो सरकार अपने अधीन मालिक बन रही है। देख रेख के लिए काम हो रहा था, लेकिन मालिक नहीं था तभी ना वो सारा निहित हो गया पूरी संपत्ति, और संपत्ति अपने हाथ में ले रही है सरकार।
जी जी।
वैसे ही चलेगी जैसे दूसरा ये अब जैसे जहाँ बात कर रहे हैं ये विधान सभा परिसर जहाँ विधानसभा बनल है, सचिवालय जहाँ बना है, तो ये कभी किसी की निजी संपत्ति भी रही थी, लोगों ने दान दिया था या सरकार अधिग्रहण करती है।
हम्म, हम्म।
अभी ज़मीन तो पहले से ही किसी कोई बारिश नहीं था इसका, बेतिया राज का कोई बारिश नहीं था।
जी जी जी।
तो अभी अधिकारियों के नज़दीक एक कहिए कि वो व्यवस्था कारगर नहीं हुई, तो अब कानून बना करके सरकार इसको अपने अधीन कर ली है। इसको मैं इसी रूप में देखता हूँ।
जी जी जी। तो सरकार ने आज बड़ी पहल की है, betiya raj के 15000 एकड़ से ज़्यादा की ज़मीन को अपने कब्जे में लेने के लिए एक बिल पेश किया है सदन में, और वो बिल पास भी हो गया है, विरोध के बावजूद पास हो गया है। अब कहा जा रहा है कि सरकार की इसको लेकर एक बड़ी योजना है जो आने वाले दिनों में सामने आएगी। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण सुझाव और विचार ज़रूर दें। धन्यवाद।